Types of students during result. Topper बच्चे। और भाई पेपर कैसा गया? अरे यार भाई पेपर बहुत टफ था, ऊपर से मैंने एक क्वेश्चन भी छोड़ दिया, पता नहीं अब क्या होगा। मुझे तो नहीं लग रहा कि मेरे अच्छे परसेंटेज बनेंगे। आफ्टर टू मंथ्स, जल्दी देख भाई कितने परसेंट बने। ओए क्या हुआ? फक यार, क्या हुआ ब्रो, कितने परसेंट बने? बहुत बेकार result आया यार, सिर्फ ninety seven point five percent. ये तो बहुत गंदा result है मेरा आज तक का। दूसरों के रोल नंबर याद रखने वाले। चलो अब किसको कॉल लगाऊं? रवि को। हेलो रवि, टेंथ का result आ गया। ओ शिट, अभी चेक करता हूँ। मत कर भाई, तू फेल है। Hello Ravi, hello hello Ravi, तू सुन रहा है ना? दादी मैं आपके पास आ रहा हूँ। यार रवि मैं तो मजाक कर रहा था, ये तूने क्या कर दिया? चिल्ड करने वाले। भाई कल result आने वाला है। तो भाई तूने सुना नहीं क्या कल result आने वाला है? तो तो तुझे डर नहीं लग रहा है क्या? उसमें डरना क्या, मेरा तो सब सेट है। पास हुआ तो आगे की पढ़ाई के लिए बाहर जाऊंगा, और फेल हुआ तो तो फिर कुछ नहीं, कल से अपना बिजनेस चालू। भाई कौन सा बिजनेस? ये वाला, मतलब पानी पूरी का? हाँ भाई अच्छा स्कोप है इसमें, वैसे आइडिया अच्छा है। अगर मैं भी फेल हुआ तो मैं भी तेरे पास में ही ठेला लगा लूँगा और नाम रखूँगा दसवीं फेल पानी पूरी वाला। पैसे देकर पास होने वाले। अरे यार कल result आने वाला है, मेरी तो फटके चार हो रखी है, पता नहीं क्या होगा। तेरे को डर नहीं लग रहा है क्या भाई? मुझको काय का डर भाई, मेरे पापा ने पहले ही सब सेटिंग कर दी। आफ्टर फाइव ईयर, वो मुड़ी हुई कैंची देना, वो चिमटी देना। अरे डॉक्टर कैंची तो आप पेशेंट के अंदर ही रख के भूल गए। अरे अंकल आप, अरे आपकी वजह से तो मैं डॉक्टर बन पाया, आपने तो मुझे टेंथ में पास कराया था। अरे ये तो वही लड़का है, ए भगवान मेरा क्या होगा। मजाक करने वाले। बंटी result आ गया, तूने देखा कि नहीं अभी तक? इतनी जल्दी आ गया। अरे यार तूने देख लिया पिंकू? नहीं मैंने भी नहीं देखा अभी तक। सुन मैं तेरे को लिंक सेंड कर रहा हूँ, उस पर देख लेना। और हाँ लैपटॉप पर ही ओपन करना, फोन पर साइट ओपन नहीं हो रही। ओए पिंकू ये तूने क्या सेंड कर दिया? रिश्तेदार। रिश्तेदार अब ये वो चीज है जिससे हर बच्चे को प्रॉब्लम्स होगी। ये लोग इतने खतरनाक होते हैं कि बिना पेट्रोल या माचिस के ही पानी में आग लगा सकते हैं। अरे शर्मा जी आज कैसे आना हुआ? अरे कुछ नहीं, यहीं से निकल रहा था तो सोचा आपसे मिलता चलूं, और आज तो बोर्ड का result भी आया है ना। और बेटा कितने परसेंट आए बोर्ड में? रोहन तुमने बताया नहीं आज result आया? अरे पापा मैं वही देखने की कोशिश कर रहा था लेकिन नेट चल ही नहीं रहा। अरे बेटा कोई बात नहीं, मैं किस लिए आया हूँ, मैं देख के बताता हूँ ना। लो बताओ तुम्हारा रोल नंबर क्या है। कभी संतुष्ट ना होने वाले माँ बाप। बेटा सुन ले, तेरे पचानवे परसेंट आना चाहिए बोर्ड्स में। पर पापा इतने तो आपके भी नहीं आए थे, आपके तो सिर्फ पैंतालीस परसेंट आए थे। बेटा पहले एक डॉलर की इंडियन प्राइस कितनी थी?
तीस रुपये समथिंग पापा। और आज अस्सी रुपये। तो फिर मेरे फोर्टी फाइव आए थे तो तू भी फोर्टी फाइव ही लाएगा क्या? मुझे नाइन्टी फाइव परसेंट चाहिए। पर पापा वो तो एग्जाम के मार्क्स है, कोई शेयर मार्केट नहीं जो समय के साथ बढ़ेगा। चुप, बाप से मुंह लड़ाएगा। पूजा करने वाले, हे भगवान कल मेरा result है और मैं जानता हूँ मैं क्या लिख कर आया हूँ, पूरी कॉपी में से मैं गाने लिख कर आया हूँ, प्लीज इस बार देख लेना, अगली बार मैं पूरे दिल लगा कर पढ़ूंगा और पूरी मेहनत से पास होगा। मीनवाइल गॉड, बेटा पिछले नौ साल से देख ही रहा हूँ, इस साल तो सब तेरे ऊपर ही है। यो तो गाइस आप लोगों की वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट किए बिना तो गाइस जाना ही मत, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। आपको पता है कितना टाइम लगता है एनिमेशन में, तो प्लीज़ सपोर्ट दिखाओ, आपको और भी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेगी। तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।